दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक वैकल्पिक ऊर्जा एवं ऊर्जा संसाधन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। इस वीडियो में हमने केवल उन्हीं महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया है जो परीक्षाओं की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण हैं। ये वीडियो विशेष रूप से यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आर ओ आर ओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस तथा अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एमपीपीसीएस द्वारा आयोजित परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, वैकल्पिक ऊर्जा एवं ऊर्जा संसाधन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। सबसे पहले प्रश्नों पर आते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सभी के लिए सतत ऊर्जा का दशक घोषित किया गया है, किस दशक को? तो आप जान लीजिए 2014 से 2024 के दशक को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के द्वारा सभी के लिए सतत ऊर्जा का दशक घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, पौधे के वे उत्पाद जो कि हजारों वर्षों से पृथ्वी के नीचे दबे पड़े थे या पौधों के वे जीवाश्म जिनका उपयोग हम ईंधन के रूप में करते हैं, वो क्या कहलाते हैं? तो उत्तर है जीवाश्म ईंधन। दोस्तों, पेड़ पौधों के वे उत्पाद जो हजारों वर्षों के पृथ्वी के नीचे दबे पड़े थे या पौधे के वे जीवाश्म जिनका उपयोग हम ईंधन के रूप में करते हैं, वो जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, जीवाश्म ईंधन वर्तमान में ऊर्जा के प्रमुख स्रोत हैं। एक बार इनका उपयोग करने के बाद इन्हें दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो इनके अंतर्गत कौन-कौन से ईंधन शामिल हैं? तो ये हैं कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। ये जीवाश्म ईंधन ऐसे हैं जिनका एक बार उपयोग करने के बाद हम इन्हें दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन के लिए कच्चे माल के रूप में किस तत्व को प्रयुक्त किया जाता है? तो उत्तर है यूरेनियम। दोस्तों, नाभिकीय ऊर्जा या आणविक ऊर्जा उत्पादन के लिए जो कच्चा माल या ईंधन प्रयोग किया जाता है वो है रेडियोधर्मी पदार्थ यूरेनियम। अगला प्रश्न है, परमाणुओं के संयोजन अथवा विखंडन प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न की जाती है क्या? तो दोस्तों, नाभिकीय ऊर्जा एटॉमिक एनर्जी परमाणुओं के संयोजन अथवा विखंडन प्रक्रिया से उत्पन्न होती है। संयोजन जो है परमाणुओं के नाभिक का संयोजन नाभिकीय संलयन कहलाता है और विखंडन जो है इन दोनों ही प्रक्रियाओं में अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा निर्मुक्त होती है और इसको नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं।
अगला प्रश्न है, फोटोवोल्टोइक तकनीक के द्वारा सूर्य के प्रकाश को परिवर्तित किया जाता है किस ऊर्जा में? तो सही उत्तर सौर ऊर्जा में। अगला प्रश्न है, ऊर्जा का वह विशिष्ट रूप जिससे पर्यावरणीय प्रदूषण की समस्या नहीं होती, तो सौर ऊर्जा या सोलर एनर्जी ऊर्जा का वह रूप है जिससे पर्यावरणीय प्रदूषण की समस्या नहीं होती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, सौर बैटरी या सौर सेल सूर्य या प्रकाश के किसी अन्य स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करता है, किसके कारण? तो उत्तर है फोटोवोल्टिक प्रभाव के कारण। तो दोस्तों आप जान लीजिए जो सौर बैटरी है या सौर सेल है, ये सूर्य के प्रकाश या किसी अन्य स्रोत से ऊर्जा फोटोवोल्टिक प्रभाव के द्वारा प्राप्त करता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू सौर mission, Jawaharlal Nehru solar mission Bharat सरकार द्वारा कब शुरू किया गया था? तो तिथि याद रखिएगा, 11 जनवरी 2010 को जवाहरलाल नेहरू सौर मिशन भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच स्थित 101 संभावित सदस्य देशों का एक समूह है जो अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं के लिए सूर्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा का उपयोग करने के लिए प्रतिबद्ध है। तो ये कौन सा गठबंधन है? इसका नाम है आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस। तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन दोस्तों कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के जो देश हैं जहां पर सौर ऊर्जा की अधिकतम प्राप्ति होती है, उनके द्वारा सूर्य से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग करने के लिए एक गठबंधन बनाया गया है जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन कहलाता है। अगला प्रश्न है, पेरिस में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में इंटरनेशनल सोलर अलायंस का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी, फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद और यूएन के तत्कालीन महासचिव बान की मून की उपस्थिति में कब किया गया था? तो 30 नवंबर 2015 को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का उद्घाटन किया गया था। आईएसए का सचिवालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का सचिवालय गुरुग्राम हरियाणा में है। और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, आईएसए का प्रथम शिखर सम्मेलन 11 मार्च 2018 को कहाँ पर संपन्न हुआ था? तो उत्तर है नई दिल्ली में। अगला प्रश्न है, विश्व का प्रथम पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा से संचालित अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन कौन सा है? तो ये है केरल का अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कोच्चि एयरपोर्ट, जो कि दुनिया का प्रथम पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा से संचालित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। आइए देखते हैं सौर ऊर्जा के बारे में। तो भारत में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत में सबसे अधिक संभाव्यता वाला स्रोत कौन सा है? तो ये है सौर शक्ति। दूसरा है, जैविक मात्रा में सर्वाधिक उपयोग की जाती है कौन सी ऊर्जा? तो सौर ऊर्जा जो है पृथ्वी पर सभी जो जैविक प्रक्रियाएं हैं उनका मूल स्रोत है और जैविक मात्रा में सौर ऊर्जा सर्वाधिक उपयोग की जाती है।
अगला है सौर ऊर्जा वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा संग्रहागार है, ये हमें प्राप्त होती है, तो सही उत्तर सूर्य से ये ऊर्जा प्राप्त होती है। एक और देखिए, कभी न समाप्त होने वाली तथा प्रदूषण रहित ऊर्जा कौन सी है? तो सोलर एनर्जी या सौर ऊर्जा ये कभी न समाप्त होने वाली और प्रदूषण रहित ऊर्जा है। अगला जानते हैं ऊर्जा संसाधनों के बारे में प्रमुख तथ्यों को। दोस्तों, जो हमारे ऊर्जा संसाधन हैं इनको मुख्य रूप से दो भागों, नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन और अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों में बांटा जाता है। नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन जो हैं इनका बार-बार प्रयोग किया जा सकता है, एक बार प्रयोग करने के बाद भी ये लगातार बने रहते हैं, जबकि अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन एक बार प्रयुक्त करने के बाद या एक बार प्रयोग होने के बाद समाप्त हो जाते हैं। आप जान लीजिए नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन अस्थायी होते हैं, अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन समाप्त हो जाते हैं। देखिए नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों में आप देखिए कौन-कौन से, सौर ऊर्जा, देखिए नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों के अंतर्गत आप देख सकते हैं दोस्तों सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, बायोगैस, भूतापीय ऊर्जा, कचरे से उत्पादित ऊर्जा और ज्वारीय ऊर्जा शामिल हैं। और इसी तरह आप देखिए अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन जो समाप्त होने वाले हैं उनमें जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तथा परमाणु ऊर्जा और शेल गैस, ये अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन हैं। और वर्तमान में देखा जाए तो अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों पर विश्व की अधिक निर्भरता है, लेकिन जो नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, तरंग ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, इन पर अब जो है लोगों का ध्यान गया है और इनके प्रयोग को वरीयता दी जा रही है। दोस्तों आप जान लीजिए सौर ऊर्जा के क्षेत्र में भारत को वैश्विक रूप से अग्रणी देश के रूप में स्थापित करने के लिए राष्ट्रीय सौर नीति, जिसे जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय सौर मिशन यानी जे एन एन एस एम नाम दिया गया था, कब लॉन्च की गई थी? तो ये जनवरी 2010 में लॉन्च की गई थी। अगला प्रश्न है बायोमास में अप्रत्यक्ष रूप से कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? तो याद रखिएगा बायोमास में अप्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा पाई जाती है। अगला प्रश्न है ये बायोडीजल की फसल है और पुष्पी पादपों की प्रजाति का पौधा है जो सूखे और विनाशकारी कीटों के प्रति प्रतिरोधी है, तो ये जेट्रोफा या रतनजोत है जिससे कि बायोडीजल की उत्पत्ति या बायोडीजल की प्राप्ति होती है। अगला है यह ऐसे बीज उत्पन्न करता है जिसमें 27 से 40 प्रतिशत तक तेल होता है, तो ये जेट्रोफा है। करंज, महुआ और नीम आदि भी प्रयोग में लाए जा सकते हैं किस रूप में? तो याद रखिएगा करंज, महुआ और नीम भी बायोफ्यूल या जैव ईंधन के रूप में प्रयोग में लाए जा सकते हैं।
अगला प्रश्न है, भारत के अधिकांश शुष्क क्षेत्रों में प्राकृतिक रूप से कौन सा पौधा उगता है? तो ये है पौंगामिया पिनाटा, जो कि जैव डीजल के रूप में इसकी मांग है। पैंगोमिया पिनाटा के बीजों में लिपिड अंश बहुतायत मात्रा में होता है, जिसमें लगभग आधा क्या होता है? तो आधा ओलिक एसिड होता है। अगला प्रश्न है, जेट्रोपा या रतनजोत के अलावा किस अन्य पौधे को बायोडीजल का विकल्प माना जाता है? तो ये पौधा है पौंगामिया पिनाटा। अगला प्रश्न है, मक्का की खेती एथेनॉल के लिए की जा सकती है, जबकि जेट्रोपा, पैंगोमिया और सूरजमुखी की खेती की जा सकती है किसके लिए? तो उत्तर है बायोडीजल के लिए। अगला प्रश्न है, उष्मा रासायनिक परिवर्तन द्वारा ठोस बायोमास का दहन योग्य गैस मिश्रण रूपांतरण है किसका? तो बायोमास गैसीकरण का। और सबसे सामान्य रूप से प्रयुक्त या उपलब्ध गैसीकारक में प्रयोग किया जाता है किसका? तो उत्तर है लकड़ी तथा लकड़ी वाले बायोमास का प्रयोग सबसे सामान्य रूप से उपलब्ध गैसीकारक में प्रयोग किया जाता है। आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आते हैं। जैव परिवर्तनीय सबस्ट्रेट में उपलब्ध रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युतीय ऊर्जा में कौन जो है, कौन सी कोशिकाएं परिवर्तित करती हैं? तो ये हैं सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाएं। याद रखिएगा, जैव परिवर्तनीय सबस्ट्रेट में उपलब्ध रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाएं यानी एमएफसी परिवर्तित कर देती हैं। अगला प्रश्न है, अपशिष्ट जल के शोधन के लिए सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाओं के प्रयोग से जल शोधन की लागत घटती है, साथ ही ये एक आकर्षक विकल्प भी है किसका? तो ये विद्युत उत्पादन का। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जैविक ईंधन कोशिकाओं में मुख्यतः कार्बनिक पदार्थों जैसे glucose, sucrose, cellulose, starch, formate, acetate, ethanol, methanol, amino अम्ल, प्रोटीन आदि प्रयुक्त होते हैं किस रूप में? तो उत्तर है सबस्ट्रेट के रूप में। अगला प्रश्न है, बायो एस्फाल्ट विकल्प है किसका? तो डामर यानी एस्फाल्ट का विकल्प है बायो एस्फाल्ट। अगला प्रश्न है, बायो एस्फाल्ट से सड़कों की ऊपरी सतह बिछाना किसके अनुकूल है? तो ये पारिस्थितिकी के अनुकूल है। अगला है, एक रासायनिक अभिक्रिया के माध्यम से विद्युत का उत्पादन होता है, न कि दहन के माध्यम से। तो सही उत्तर फ्यूल सेल में। याद रखिएगा, फ्यूल सेल में एक रासायनिक अभिक्रिया होती है जिसके माध्यम से विद्युत उत्पादन होता है, न कि दहन के माध्यम से। अब आइए एथेनॉल के बारे में जानते हैं। दोस्तों आप जान लीजिए, एथेनॉल एक एल्कोहल है जिसको एथिल एल्कोहल कहा जाता है और शक्करमय पदार्थ जैसे गन्ने के शक्कर, आप देखिए गन्ने के शक्कर, ग्लूकोज, शोरा, महुए का फूल आदि स्टार्चमय पदार्थ से एथेनॉल की प्राप्ति होती है। गन्ने की खेती के द्वारा बायो एथेनॉल की प्राप्ति की जा सकती है और पाइन, करंज, फर्न से भी किण्वीकरण या किण्वन करके एथेनॉल प्राप्त किया जा सकता है और एथेनॉल दोस्तों ये महत्वपूर्ण ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है। फ्यूल सेल के लाभ जान लीजिए। सेल की डिजाइन और माप का आसान मानकीकरण, पर्यावरण हितैषी है, ये शोर रहित होता है और इसकी दक्षता यानी एफिशिएंसी भी अधिक होती है। बायोमास के विभिन्न स्रोत कौन-कौन से हैं? दोस्तों आप जान लीजिए बायोमास के विभिन्न स्रोत कृषि और घरेलू अपशिष्ट, सीवेज, जीव जंतुओं के अपशिष्ट, वन और लकड़ियाँ, नारियल आवरण, मूंगफली का छिलका और धान की भूसी, नगरपालिका ठोस अपशिष्ट और औद्योगिक अपशिष्ट, ये सभी बायोमास के प्रमुख स्रोत हैं। अब आइए परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। फ्यूल सेल से विद्युत उत्पादित होती है किस रूप में? तो दिष्ट धारा यानी डायरेक्ट करंट के रूप में फ्यूल सेल से विद्युत उत्पादित होती है। अगला प्रश्न है, जल के तापीय पृथक्करण प्रकाश अपघटन अथवा विद्युत अपघटन के द्वारा किया जा सकता है क्या? तो उत्तर है हाइड्रोजन का उत्पादन। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन के महत्व को देखते हुए भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा बोर्ड यानी नेशनल हाइड्रोजन एनर्जी बोर्ड कब गठित किया गया है? तो याद रखिएगा वर्ष 2003 में। हाइड्रोजन के महत्व को देखते हुए भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा बोर्ड का गठन 2003 में किया गया है। और देखिए अगला प्रश्न है कि कई वैज्ञानिकों के अनुसार भविष्य का ईंधन क्या है? तो उत्तर है हाइड्रोजन गैस भविष्य का ईंधन है और ये अत्यधिक दक्ष और अत्यधिक ऊर्जा वाला ईंधन है जिससे कि कम से कम पर्यावरण प्रदूषण होगा। अगला प्रश्न है 2016 में भारत का पहला पूर्ण जैविक राज्य कौन बना था? तो सिक्किम। और पृथ्वी की भूपर्पटी में पाए जाने वाले उष्ण जल से प्राप्त होने वाली वह ऊर्जा जिसका उपयोग मानव अपने विभिन्न कार्यों के लिए करता है क्या कहलाती है? तो ये भूतापीय ऊर्जा या जियोथर्मल एनर्जी कहा जाता है पृथ्वी के क्रस्ट में पाए जाने वाले उष्ण जल की ऊर्जा को। अगला प्रश्न है, भारत में हिमालय, खंबात की खाड़ी, सोनाटा यानी सोन नर्मदा तापी बेसिन, पश्चिमी घाट गोदावरी बेसिन और महानदी बेसिन क्या हैं? तो ये भूतापीय ऊर्जा स्रोत के प्रमुख क्षेत्र हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो।
इसमें आपने भारत में वैकल्पिक ऊर्जा और ऊर्जा संसाधनों से संबंधित सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर किया, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।